Redmi की तरफ से दो बहुती ज़ादा बढ़िया मुबाइल्स एक है Redmi का 9 Prime जो भी हाली में लॉंच हुआ है 10,000 का दूसरी तरफ है Redmi का Note 9 जो आपको मिलता है सिर्फ 2000 मेहंगा 12,000 में तो इस वीडियो में इन दोनों मुबाइल्स में comparison करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमिया है क्या क्या चाहिया है और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए तो वीडियो का आप एंट तक देखते रहीएगा बिल्कुल भी skip मत करिएगा अगर आप एक म नोट 9 के साथ क्या क्या दिया गया है तो जैसे आप अंबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखावा मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें लगावा है बहुत अच्छा दिया गया है यह सारा समान तो आपको मिलता है रेडमी के नोट 9 के साथ 12,000 में रेट की साब से देखा जातो बॉक्स के काफी अच्छा है और टाइप सी केबल भी दी गई है चली देखते हैं अगर आप 2000 कम खर्च करते हैं रेडमी के 9 प्राइम पे तो इसक के साथ क्या क्या दिया गया है तो जैसे आप अन्बॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको उसी तरीके से क्मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगवा है एक सिमिजाक्टर टूल अंदर रखे वे मिल जाते हैं कुछ यूजर मैन्वल इसके बाद दिया गया है यह सिंपल का अफी ऊठा चारजर अब दोस्तों फर किये हैं धार यूजर न की किमत भी दोहजार ज़ाता है और इसके की मत कम है जात चली है री देखा जाए है लेकिन रेड़ क्लर आप देख सकते हैं नोट ने का का अच्छा लग रहा है लेकिन नोट नैन में कमी यह है स्क्रेचिस बहुत जादा असानी सा जाते हैं इसके बैक पैनल की कुईलिटी मुझे काफी जाद हलकी लगी वही दूसरी तरफ रेड़ में आइन प्लास्रिक के टाइब के रिजान मिलता है कुछ इससरी की की लुप में ऊपर की तरफ ब्लू और नीचे की तरफ परपल कलर का एफेक्ट दिया गया है जो बहुत अच्छा लगता है लेकिन दोस्तों फर्किये हैं रेड़ मी नाइन प्राइम प्राइम बहुत कम देखने क इसका फ्रन क्यामरा है 13 MP का कैमरी की परफोरमंस इसके अंदर आपको नॉर्मल मिलती हैं वहीं दूसरी तरफ रेड़ मी के नाइन प्राइम में आपको पिछी की तरफ चार कैमरे दिये गया है लेकिन इसका पहला कैमरा 13 MP का है दूसरा 8 MP 3,5 और 4 2 MP इसका फ्रन कैमरा है 8 MP पिक्सल का, दोस्तो कैमरी की परफॉमंस इसके अंदर भी आपको रेट की हिसाफ से अच्छी मिल जाती है, कैमरी के अंदर दोनों मुबाल्स अपनी जगा सही है, फिर भी आपको थोड़ा सा और ज़्याद अच्छा मिल जाता है, रेडमी का नोट 9, पैसे दोस्तो कैमरी के जाधा अच्छी होने के वो जैसे मुझे 9 प्राइम जाधा पसंद आया, जिसे की साथ मुझे कलर भी इसका जाधा बेटर लग रहा है, ये ब्लू कलर परपल कलर के साथ, बात कर दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो दोनों ही मोबाल्स में आपको 6.5 इंचिस की डिस्प करेंगे, आपको सारी अप्लिकेशन मिल जाती है, होम स्क्रीन पर ही आपको सारी अप्स दी गई है, अंदर से चलाने में ये दोनों ही मोबाल्स बिल्कुल एक जैसे ही लगते हैं, बिल्कुल भी फर्क नहीं है, चाहे आप 9 प्राइम खरीदें या फिर नोट 9, इसके प्राइम में आपको नॉच वाले डिजाइन मिलता है, जो काफी पुराना हो गया, तो डिजाइन जो है डिस्प्ले का वो ज्यादा लेटेस्ट दिया गया है, इसके लाव दोस्तों अगर आप कलर्स देखिए डिस्प्ले के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसे ही मिलते हैं दोनों की डिस्प्ले में मुझे एक कमी ये लगी, आपको ब्रैटनेस थोली सी डाउन मिलती है, तो इस चीज़ को लेकर मुझे कमी लगी दोनों मोबैल्स में, तो डिस्प्ले का साइज और क्वालिटी तो दोनों की एक जैसी है, लेकिन Note 9 में आपको डिजाइन और चला सकते हैं, ये बहुत अच्छी होबी है, अब दोस्तों, दोनों ही मोबैल्स के अंदर आपको मिलती है, चाट जीबी ग्रैम, चॉसाट जीबी के इंटरनल स्चूरेज, इस चीज में दोने क्यासे है, रेड्मी 9 ट्राइम में आपको 64 जीबी में से फ्री में मिलती है 49 सब्सक्राइब को इतने ही दी गई है उनाचाज जीबी के आसपास बहुत थोड़ा सा फ़र्ख है पचास साथ एंभी आपको और जादर मिल जाती है रेडमी के नोट नाइन के अंदर जादा खास फरक नहीं इन दोनों में इसके लाव दोस्तों दोनों ही मोबल्स के अंदर Android का बिलकुल लेटे सोजन दिया गया है Android 10 इचीज दोनों मोबल्स में काफी जाद अच्छी है रिसेंट एप्लिकेशन की Windows में आपको दिखा देता हूँ थोड़ी छोटी दी गई है बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो 9 Prime के अंदर भी और Note 9 में भी दोनों ही मोब के साथ नहीं मिलता वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा बात कर दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो 9 Prime के अंदर आपको मिलता है MediaTek का G80 प्रोसेसर वहीं दूसरी तरफ Note 9 के अंदर आपको दिया गया है MediaTek का G85 प्रोसेसर अब दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़ के चीज है वो किस मुबाइल में जाद अची है तो अगर आपको दिस्प्ले के अंदर दोनों ही मुबाइल्स एक जैसे है लेकिन अगर आपको डिस्प्ले का डिजाइन और अच्छा चाहिए तो आप Note 9 ले सकते हैं पापि दूस्तों रेट के साब से दिखा जा तो मुझे के अदर दोनों ही मोबाल्स काफे जाद अच्छे हैं थोड़ा सा जादा बेटर नोट नाइन ही है लेकिन रेट को देखा जा तो दोस्तों दस जादार में रेड्मी नाइन प्राइम में आपको काफी बढ़ी आ प्रोस्सर दिया गया है अगर नोट नाइन के अंदर जी नहीं लगी इससे और जाद अच्छे स्मार्टफोन सा आपको देखने को मिल जाते हैं तेरा 14,000 के बजट में तो आपको और सा मोबाल देख लिएगा बाकी नॉर्मल यूस के अंदर आपको रेड्मी नाइन प्राइम में दिक्कत नहीं होगी कैमरे को लेकर इसके लग दूसरे डिजाइन और जाद अच्छा है इसके अंदर इसके अंदर आपको प्रॉससर वैसे ही दिया गया है लगबग और चौतर इसके अदर आपको बैटरी अच्छे मिल जाती है नूट 9 की तरह तो चार चीज़ अगर आप लिए मैटर करती हैं तो दोस्त आम आप से यह इन दोनों चीज़ों का ही बड़ा फर्क है नोट 9 में और रेडमी 9 प्राइम में इनकी कीमतों को देखते हुए मुझे रेडमी 9 प्राइम ही जादा पसंद आया इसकी कीमत भी कम है और इसके अंदर आपको फीचर्स भी काफी बढ़िया दिये गये हैं तो दोस्तों मुझ इसमें 9 प्राइम की पसंद आया आप बताईएगा नीचे कमेंट करके आपको इस वीडियो को शेयर कर दिएगा वाट से फेस्बुक पे